प्रभास की अपकमिंग मूवी salaar क्या हो चुकी है पोस्टपोन्ड। दोस्तों इन दिनों सोशल मीडिया पे भर भर के न्यूज और आर्टिकल वायरल हो रहे हैं जिनमें ये बताया जा रहा है कि प्रभास की अपकमिंग मूवी salaar जो कि पोस्टपोन्ड हो चुकी है। हम सबको पता है कि salaar मूवी अट्ठाईस सितंबर को Cinema घरों में दस्तक देने वाली थी, जो कि मेकर्स के लिए एक बहुत ही अच्छी बात थी। सात सितंबर को Cinema घरों में जवान आने वाली है, जिसकी काफी ज्यादा हाइप बनी हुई है इन दिनों। इसी बीच एक और धमाका करते हैं बॉलीवुड के भाईजान सलमान खान अपनी अपकमिंग मूवी टाइगर थ्री का पोस्टर रिलीज करके। अब टाइगर थ्री स्पाई यूनिवर्स का हिस्सा है जो कि इसी साल दिवाली पर रिलीज होने वाली है। इसके बावजूद प्रभास के लिए अट्ठाईस सितंबर अच्छा रिलीज डेट साबित होता, लेकिन अब वही खबरें आ रही हैं कि salaar मूवी जो कि हमें नवंबर में देखने को मिलेगी, salaar मूवी के लिए एक बड़ा क्लैश होने वाला है। समझ रहे हो ना, भाईजान वर्सेस प्रभास। देखो यार, डेफिनेटली प्रभास तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ Cinema से भले ही कलेक्शन में फर्क ना पड़े, लेकिन हिंदी में फर्क पड़ेगा प्रभास को। टाइगर थ्री जो कि स्पाई यूनिवर्स का हिस्सा है, एक था टाइगर, टाइगर जिंदा है, ये मूवी काफी ज्यादा ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी, तो भला फैंस अपने आप को कैसे रोक सकते हैं भाईजान की मूवी देखने से। तो यहाँ पर salaar को काफी भारी नुकसान होने वाला है अगर वो नवंबर में मूवी रिलीज करते हैं तो। चलो अगर मेकर्स प्लान करते हैं salaar को रिलीज करने के लिए दिसंबर में, तो भाई साहब वहां भी आसान नहीं होने वाला है, उधर भी क्लैश करना पड़ेगा एनिमल के साथ। आगे है एनिमल, पीछे है टाइगर थ्री। आखिर इस बीच क्या करेंगे प्रशांत नील, क्या इस मूवी को अब नेक्स्ट ईयर रिलीज करेंगे? तो देखो यार, अभी तक मेकर्स की ओर से ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आया है, लेकिन खबरों की माने तो खबरें यही आ रही हैं कि salaar को पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। काफी लोगों का कहना है कि जवान की इतनी ज्यादा हाइप देखकर इन्होंने अपने रिलीज डेट को पोस्टपोन्ड कर दिया है। वैसे salaar मूवी के पोस्टपोन्ड को लेकर क्या कुछ है आपको कहना, comment में जरूर कहना, और ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना। ऐसी और इंटरेस्टिंग अपडेट के लिए सब्सक्राइब करना हमारे यूट्यूब चैनल को।